2019 में ये वैकेंसी निकली आरआरबी एनटीपीसी। एक करोड़ छब्बीस लाख छात्रों ने इसे भरा। लोगों को बड़ी उम्मीद थी कि 19 में अगर वैकेंसी है तो लगभग 20 या 21 तक वैकेंसी पूरी हो जाएगी, बट ऐसा हुआ नहीं। रिजल्ट आया जब एनटीपीसी का, तो लोगों के बीच में ये सवाल उठा कि एक करोड़ छब्बीस लाख बच्चों में से कम से कम 20 लाख लोगों को सेकेंड लेवल के लिए बुलाना चाहिए था। लेकिन यहाँ पर रिजल्ट में हुआ ये कि अगर आप ग्रेजुएशन हैं, टेन प्लस टू के हैं, तो आप दोनों ही एग्ज़ाम्स दे सकते हैं और एक ही व्यक्ति को दोनों ही कैटेगरी में पास किया गया है, जिसको लेकर काफ़ी विवाद हुआ। दूसरा सबसे बड़ा विवाद आरआरबी एनटीपीसी में किसी बच्चे का 50 नंबर है तो उसका नॉर्मलाइजेशन में 70 75 हो जा रहा है और किसी बच्चे तो यहाँ पर नॉर्मलाइजेशन को लेकर भी काफ़ी बच्चों ने ऑब्जेक्शन उठाया है कि आखिरकार ये किस प्रकार का नॉर्मलाइजेशन है कि बच्चों के मार्क्स कम हो जा रहे हैं, जिन बच्चों के मार्क्स ज़्यादा हैं उनको लेकर भी काफ़ी सवाल उठाए जा रहे हैं। तो आखिरकार इस तमाम विरोधों को, चाहे वो सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर हो, चाहे वो ट्विटर पर, सबसे number one hashtag number one trending में चला R N T P C result को लेकर, लेकिन सरकार की तरफ से कोई खास अपडेट नहीं मिली और आज बच्चों का जो ये उग्र रूप देखने को मिला वो काफ़ी निंदनीय है। जी हाँ, इसकी कोई सराहना नहीं करनी चाहिए और ना ही कोई सपोर्ट करेगा कि इस प्रकार की उग्र आंदोलन हो। जी हाँ, जनता हो चाहे सरकार हो चाहे कोई भी हो, कभी भी किसी भी सरकारी प्रॉपर्टी का नुकसान कराना बेहद ज़्यादा गलत है। फिलहाल आरआरबी एनटीपीसी ने अपना जो सीबीटी वन है उसका एग्ज़ाम कैंसिल कर दिया। तो एक अच्छी अपडेट निकल कर आ रही हूँ तमाम बच्चों के लिए जिन्होंने शांतिपूर्वक जो है आंदोलन किया, जो अपनी बात सरकार के सामने रखी। अब सरकार ने कमेटी बनाई है, इस कमेटी का काम होगा कि बच्चों के जो प्रश्न हैं, जो समस्याएं हैं, उसे सुनेंगे और सुनकर उस पर फैसला क्या निकलेगा ये तो आने वाले समय में पता चल जाएगा। लेकिन एक अच्छी अपडेट ये है कि सीबीटी वन का जो एग्ज़ाम होने वाला था वो कैंसिल कर दिया गया है और अब आरआरबी एनटीपीसी पर पूरी तरह से जो है कमेटी गठन कर दी गई है। आज के लिए इतना ही।